Welcome to English Grammar Stage.
आज की इस वीडियो में हम लोग ऐसे translation करना सीखेंगे जो टेंस में नहीं जोड़े जाते हैं, इनका has और have का यूज किया जाता है। ठीक, mere pas ek kitab hai, तो देखिए पहले लिखेंगे मेरे की अंग्रेजी आई, और आई के लिए has या have के साथ मतलब have आता है क्योंकि आई को बहुवचन माना जाता है। I have किताब है ए बुक। देखिए mere pas ek kitab hai तो इसका translation हो जाएगा I have a book. तुम्हारे पास एक car है तो लिखेंगे you have a car. बहुत ही सिंपल translation होते हैं। तुम्हारे पास एक car है, you have a car. अब देखिए अगर कह दिया जाए कि तुम्हारे पास पांच बहनें हैं या तुम्हारे पांच बहनें हैं, तो इ-, इनको कैसे translate करते हैं, उनको भी हम सीख लेते हैं। mohan ke pas ek bakari hai, तो लिखेंगे मोहन। अब मोहन एक वचन है तो has ka prayog करेंगे, एक वचन के साथ has ka prayog करते हैं और बहुवचन के साथ have का। ठीक, Mohan has a goat, G O A T. Kamal ke pas panch kutte hain, तो लिखेंगे Kamal has five, F I V E five. कुत्ते हैं तो कुत्ते बहुत से हैं तो डॉग्स, डी ओ जी एस, है ना, और फुल स्टॉप। इसी प्रकार रमेश के panch Bhai hain, तो हम इसका translation बनाएंगे Ramesh has five, F I V E five brothers, B R O T H E R S, Ramesh has five brothers. देखिए ये जो बाद में बहुवचन आया है इससे has का कोई लेना देना नहीं रहता। has और have कर्ता के अनुसार लगते हैं, तो कर्ता इसमें रमेश है, तो रमेश के panch Bhai hain, Ramesh has five brothers. Dhanraj के दो बहनें हैं, तो Dhanraj has two sisters, S I S T E R S, Dhanraj have has two sisters, Dhanraj has two sisters. हमारे एक भाई है, इसका translation क्या बनाएंगे, वी, we means हम या हमारे, है ना। देखिए अगर कर्ता के रूप में हमारा, हमारा या हमारे प्रयोग हो रहा है तो वी लगाते हैं, और जबकि हमारा की अंग्रेजी होती है अवर, है ना, लेकिन जब कर्ता के रूप में प्रयोग किया जाता है तो वी लगाते हैं। ठीक, we have, have क्यों आया, क्योंकि हम बहुवचन में लिया जाता है। We have a brother या फिर वन ब्रदर, वन ब्रदर या फिर आ ब्रदर। ठीक, इसमें एस या ई एस नहीं लगाएंगे क्योंकि एक वचन है ब्रदर भाई, अगर बहुत सारे भाई होते तो एस लगा देते। तुम्हारे दो चाची हैं, you have two aunt, A U N T S, aunts, aunts मतलब बहुत सारे, है ना। अगला हमारा जो translation है ये आपके लिए है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। प्रिया के पास दो पेन हैं, बहुत ही सरल है। इसका स्टार्टिंग में हम बता देते हैं, पहले प्रिया आएगा, इसके बाद है जाएगा। अब आगे आप बताइए कि क्या होगा इसका translation. अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे होंगे तो इसका आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में बता लेंगे।